नमस्कार किसान भाइयों, TAC Agri Solutions में आपका स्वागत है। आज हम टमाटर की फसल में लगने वाले कीट mealybug प्रबंधन के बारे में कुछ जानकारी इस वीडियो के माध्यम से साझा कर रहे हैं। जो भी हमारे किसान भाई टमाटर की खेती करते हैं उनको यह वीडियो अवश्य देखना चाहिए और पूरी जानकारी के लिए हमारे वीडियो को अंत तक अवश्य देखें। किसान भाइयों, जैसा कि आप इस वीडियो के माध्यम से देख पा रहे हैं, कीट mealybug है। यह कीड़ा अक्सर झुंड में रहता है और पौधे के कोमल तनों पर चिपक के बैठा रहता है और वहाँ से रस चूस लेता है, जिससे पौधे का वृद्धि एवं विकास रुक जाता है और धीरे-धीरे पौधे में फल फूल आना भी कम हो जाता है। अगर समय रहते हुए इसका नियंत्रण नहीं किया जाता है तो यह कीट पूरे खेत में फैल जाता है और पूरे पौधों को लगभग हानि पहुंचाता है, जिससे हमारे किसान भाइयों को बहुत अधिक नुकसान का सामना करना पड़ता है। ऐसी स्थिति में किसान भाइयों, हम कुछ दवा का नाम बता दे रहे हैं, इन दवाओं का छिड़काव करके आप अपनी फसल में नुकसान को बचा सकते हैं। जैसे इमिडाक्लोप्रिड सत्रह दशमलव आठ प्रतिशत एस में दवा आएगी, इसका आप छिड़काव कर सकते हैं। यह दवा साठ से सत्तर एम एल दवा को प्रति एकड़ दो सौ लीटर पानी में घोल बनाकर छिड़काव कर सकते हैं। अथवा किसान भाई यदि पर लीटर पानी में घोल बना के छिड़काव करना चाहते हैं तो एक एम एल दवा को डेढ़ से दो लीटर पानी में घोल बनाकर छिड़काव कर सकते हैं। यह दवा बाजार में अनेक व्यापारिक नामों से उपलब्ध है, जैसे टाटा मिडा अथवा आप धानुका की लेते हैं तो मीडिया नाम से मिल जाएगी। अथवा किसान भाई आप थायोमेथोक्सम पच्चीस प्रतिशत डब्ल्यू जी में दवा आएगी, इसका छिड़काव कर सकते हैं। इसकी मात्रा पाँच ग्राम प्रति पंद्रह लीटर पानी में घोल बनाकर छिड़काव कर सकते हैं। यदि किसान भाई आप प्रति एकड़ में छिड़काव करना चाहते हैं तो ऐसी स्थिति में चालीस से साठ ग्राम दवा को प्रति एकड़ एक सौ पचास से दो सौ लीटर पानी में घोल बनाकर छिड़काव कर सकते हैं। यह दवा बाजार में अनेक व्यापारिक नामों से उपलब्ध है, जैसे पीआई की मैक्सिमा अथवा सिजेंटा की आपको एक नाम से मिल जाएगी। अथवा किसान भाई आप यदि केमिकल का छिड़काव नहीं करना चाहते हैं तो ऐसी स्थिति में आप एजाडिरेक्टिन पाँच पर पाँच एम एल दवा को पर लीटर पानी में घोल बनाकर छिड़काव कर सकते हैं। अर्थात नीम ऑयल पाँच एम एल प्रति एक लीटर पानी में घोल बनाकर छिड़काव कर सकते हैं। खेती से संबंधित जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। जो भी हमारे किसान भाई आज हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं, अगर हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार किसान भाइयों।